Hi guys what's up it's Fahad back with another JavaScript project. आज की इस video में हम एक और एक JavaScript project बनाने वाले हैं जो कि होगा QR code Generator. आपने बहुत सारी जगहों पे देखा होगा ऐसा ये रैंडम सा ब्लैक पैटर्न आपने बहुत जगह पे देखा होगा जिसको आप स्कैन करते हो। सो, आज की इस video में हम यही बनाने वाले हैं QR code generator. So yeah let's build it. So ये प्रोजेक्ट है हम बनाने वाले हैं, इसको मैं रिफ़्रेश कर लेता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे एक ब्लैंक स्क्रीन होगी, then यहाँ पे यूज़र को जो एंटर करना है वो यहाँ पे यूज़र एंटर कर सकता है, जो भी उसको जिस चीज़ का QR code बनाना हो। सो यहाँ पे लिंक या जो भी उसको मैसेज टाइप करना है, कोई मैसेज, तो उसका भी QR code बना सकता है। वो टाइप करने के बाद यूज़र यहाँ पे जनरेट पे क्लिक करेगा तो इस तरीके से QR code generate हो जाएगा। एंड then हमने डाउनलोड का फीचर भी ऐड किया। अगर यूज़र चाहे कि वो जो QR code उसने क्रिएट किया है वो उसको डाउनलोड करना हो तो वो भी यूज़र कर सकता है। यहाँ नीचे प्रिंट पे क्लिक करेगा, then ये डाउनलोड हो जाएगा एंड इस तरीके से यूज़र सेव कर सकता है। सो, अभी हम आ गए अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे। सो, स्टार्ट करते हैं इस प्रोजेक्ट को बनाना। सो, जो मैं एडिटर यूज़ करने वाला हूँ वो होगा वी एस कोड, जो कि मैं अपनी हर video में करता हूँ। एंड उसके साथ में एक एक्सटेंशन यूज़ करने वाला हूँ मैं, लाइव सर्वर, वो भी आप इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पे बस एक्सटेंशन पे आके सर्च कर लीजिए लाइव सर्वर एंड यहाँ पे आपको एक इंस्टॉल का बटन देगा तो इंस्टॉल कर लीजिए। सो, आप मेरे साथ फॉलो अलोंग कर सकते हो। आपको कोई दूसरा एडिटर यूज़ करना है तो वो भी कर सकते हो, और लाइव सर्वर यूज़ करना आपके लिए ज़रूरी नहीं है, वो बस ऑटोमेटिक रिफ्रेश के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ। सो या एंड जो हम लाइब्रेरी यूज़ करने वाले हैं JavaScript की QR code बनाने के लिए वो होगी नोड QR code. सो इसको इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे अलग अलग तरीके बताए गए हैं अपन, लेकिन जो यूज़ करने वाले होंगे वो होगा प्री कंपाइल्ड बंडल। सो आप टेंशन मत लीजिए, मैं आपको नीचे ये फ़ाइल दे दूंगा, ये लाइब्रेरी की फ़ाइल नीचे दे दूंगा, तो आप डाउनलोड करके डायरेक्टली अपने what project में इसको लिंक कर सकते हो। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं वी एस कोड ओपन कर लेता हूँ। सबसे पहले एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं हमारे प्रोजेक्ट के लिए। सो फाइल में जाके open folder, let's go on desktop. Desktop पे जाते हैं। डेस्कटॉप पे यहाँ पे मैं एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर लूँगा। इसको मैं नाम दे देता हूँ एक, अगर मेरा पीसी चल जाए तो, इतना स्लो चलता है मेरा पीसी, कम ऑन। सो यहाँ एक न्यू फोल्डर क्रिएट हो गया, इसको रीनेम कर देता हूँ मैं। वाह, मेरा ट्यूटोरियल तो ऐसे ही लंबा हो जाएगा अगर ये पीसी ऐसे ही चलता रहा तो। सो, इसको रीनेम कर लेते हैं, इसका नाम दे देते हैं QR code, वाह, QR code gen for short. So इसको मैं सेलेक्ट फोल्डर करके अपने वी एस कोड में ओपन कर लेता हूँ। सो यहाँ पे ये ओपन हो गया है। सो सबसे पहले हमारी जो नॉर्मल फाइल्स होती है HTML and CSS की वो क्रिएट कर लेते हैं। सो index dot H T M L और स्टाइलिंग के लिए एक style dot C S S create कर लेंगे। एंड then JavaScript की एक फ़ाइल क्रिएट कर लेते हैं, आ, उसका नाम दे देंगे ऐप डॉट जे एस, कुछ भी नाम दे सकते हो। वाह, मैं यहाँ पे क्यों लिख रहा हूँ, न्यू फाइल क्रिएट कर लेते हैं ऐप डॉट जे एस। सो ये तीन फाइल हमारे पास आ गई हमारी नॉर्मल। और हम HTML में अपना बॉयलर प्लेट क्रिएट कर लेते हैं। कितना स्लो चल रहा है यार पीसी आज। सो यहाँ पे बॉयलर प्लेट क्रिएट हो गई। यहाँ टाइटल में मैं लिख देता हूँ Q R code generator, what what generator, okay. So यहाँ पे मैंने इसको टाइटल दे दिया। सबसे पहले हम अपना C S S and H T M L ख़त्म कर लेते हैं जल्दी जल्दी से, ज़्यादा कुछ कॉम्प्लेक्स नहीं करेंगे, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे इसके ऊपर। सो, सबसे पहले मैं एक सेक्शन क्रिएट कर लेता हूँ। सेक्शन में एक डिव क्रिएट कर लेता हूँ। इसके अंदर, इस डिव के अंदर आ, एक कैनवस ले लेते हैं पहले, क्योंकि हमको कैनवस जो हमको क्यूआर कोड रहेगा वो हमको कैनवस एलिमेंट के ऊपर ड्रॉ करना रहेगा जो। सो, इसको क्रिएट कर लिए। और सबसे पहले मैं इसको लाइव सर्वर में ओपन भी कर लेता हूँ। यहाँ पे गो लाइव का ऑप्शन दिया है, उस पर आप क्लिक करके ओपन कर सकते हो, या उसकी जगह अपने फाइल पर राइट क्लिक करके ओपन विथ लाइव सर्वर भी कर सकते हो। सो ये यहाँ पे ब्राउज़र में ओपन हो जाएगी। अभी फ़िलहाल यहाँ पे कुछ दिख नहीं रहा है क्योंकि हमने कुछ कंटेंट ऐड नहीं किया है अपनी वेबसाइट में। सो यहाँ पे मैंने बस एक सेक्शन ऐड किया, सेक्शन के अंदर डिव, उसके अंदर कैनवस, ये कैनवस के अंदर हम अपना क्यूआर कोड शो करेंगे। सो यहाँ पे मैं उसको एक आईडी दे देता हूँ, आईडी ऑफ कैनवस। अगर आपको HTML और CSS नहीं आता है तो मैंने उस पर दो वीडियोस बना के रखी है फुल कोर्स, आप वो जाके देख सकते हो। मैं नीचे चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप जाके देख लेना। सो, यहाँ पे मैंने इसको आईडी दे दिया हूँ कैनवस की। सो, अभी सबसे पहले हम काम करते हैं, ये जो लाइब्रेरी है उसको अपने प्रोजेक्ट से लिंक कर देते थे। यहाँ पे अलग अलग तरीके बताए हुए हैं। सो, हम यहाँ पे एनपीएम वगैरह नहीं यूज़ करने वाले हैं, हम हमको ये चाहिए प्री कंपाइल्ड बंडल। तो ये हमको कैसे मिलेगा, यहाँ पे लिखा है if you install through N P M pre compiled files will be available in this folder. So यहाँ पे दिया है कि अगर एन पी एम के थ्रू इंस्टॉल करोगे तो आपको इस फोल्डर में मिल जाएगा। सो, मैं पहले से अज्यूम नहीं कर रहा हूँ कि आपको एन पी एम क्या है वो पता है एंड नोड जे एस क्या है वो पता है। सो, मैं क्या करूँगा, मैं इसको इस फोल्डर में से जाके फ़ाइल को ले लूँगा और आपको डायरेक्टली ये फाइल मैं नीचे लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप डाउनलोड कर सकते हो। क्योंकि ये ट्यूटोरियल एक JavaScript front end tutorial है, सो मैं एज्यूम नहीं कर रहा हूँ कि आपको एन पी एम वगैरह आता है, पहले से हम प्लेन JavaScript ही यूज़ कर रहे हैं। सो मैं एक काम करता हूँ, उसको मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ एंड then मैं वो फाइल आपको दे दूँगा। सो, मैंने इस क्यूआर कोड की लाइब्रेरी को डाउनलोड करके इंपोर्ट कर लिया है अपने फोल्डर, अपने प्रोजेक्ट फोल्डर के अंदर। सो आप इसकी टेंशन मत लीजिए, ये फाइल मैं आपको नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड करने के लिए। सो आप डाउनलोड करके बस ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो अपने प्रोजेक्ट फोल्डर के अंदर, या जाके कॉपी पेस्ट भी कर सकते हो। सो इसको कॉपी पेस्ट कर लेना। सो सबसे पहले क्या करते हैं, हम इस प्रोजेक्ट को हम इस फाइल को हमने अपने प्रोजेक्ट फोल्डर के अंदर डाल दिया है, तो अपने प्रोजेक्ट से भी इसको लिंक कर देते हैं। सो हमारी HTML फाइल में यहाँ लास्ट में आके हम स्क्रिप्ट टैग का यूज़ करेंगे उसको अपने प्रोजेक्ट में लिंक करने के लिए। सो उस फाइल का नाम डाल देंगे Q R code min J S. इस तरीके से आप अपने प्रोजेक्ट को लिंक कर दोगे। अभी ये लिंक कर दिया है तो अपने हमारी जो दूसरी फाइल है ऐप डॉट जे एस जो हमने क्रिएट की है उसको भी लिंक कर लेते हैं। और इसका ध्यान रहे कि आप इस लाइब्रेरी के बाद ही उसको लिंक करें, उसके नीचे उसके ऊपर नहीं लिंक करना।
सो अपने फ़ाइल का नाम डाल देते हैं यहाँ पे app dot J S. So हमारी दोनों JavaScript फाइल्स लिंक हो चुकी है, ये क्यू आर कोड की भी एंड जो हमने क्रिएट करी है वो भी। सो, अपनी स्टाइल शीट को भी लिंक कर लेते हैं, वो हमने नहीं किया है, बस हमने क्रिएट करके रखा है, उसको भी लिंक कर लेते हैं यहाँ पे। सो, यहाँ पे इसने मेरे लिए ऑटो कंप्लीट कर दिया है, बस मैं यहाँ पे डॉट स्लैश डाल देता हूँ क्योंकि सेम फोल्डर के अंदर ये स्टाइल डॉट CSS, तो हमारी स्टाइल शीट भी लिंक हो गई है। सो, मैं यहाँ पे ऊपर एक कंटेंट भी डाल देता हूँ तो हमको दिखाई दे अपने वेबसाइट में कंटेंट। सो, यहाँ पे मैं एक एच वन टैग दे देता हूँ, डिफ के अंदर दे देता है उसको भी एच वन, उसके अंदर हमारे प्रोजेक्ट का टाइटल लिख देते हैं Q R code generator. And अभी हम यहाँ यहाँ नहीं ब्राउज़र में आके देखते हैं तो यहाँ पे हमको क्यू आर कोड जनरेटर आता है, आ दिखाई दे रहा है। सो अभी एक काम करते हैं, हम हमारी जो मतलब जो हमारे प्रोजेक्ट की बेसिक फंक्शनैलिटी है जो कि है क्यू आर कोड जनरेट करना, सबसे पहले हम उसी को इम्प्लीमेंट कर देते हैं क्योंकि हमने यहाँ पे ये लाइब्रेरी भी लिंक कर दिए तो सबसे पहले उसी का यूज़ कर लेते हैं। तो सबसे पहले इस लाइब्रेरी का डॉक्यूमेंटेशन देख लेते हैं कि वो हमको क्या करने बोल रहा है क्यू आर कोड जनरेट करने के लिए। सो, मैं यहाँ इसके डॉक्यूमेंटेशन में आ गया हूँ। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे अब हमको एक क्यू आर कोड ऑब्जेक्ट मिल रहा है और उसके अंदर हमको कुछ फंक्शंस है जिसके थ्रू हम क्रिएट कर सकते हैं Q R codes obviously. So जाते हैं हमारी ऐप डॉट जे एस की फ़ाइल में। सबसे पहले एक काम करते हैं, हमारे कैनवस को यहाँ पे सेल वेरिएबल में स्टोर कर देते हैं, कैनवस नाम ही दे देते हैं वेरिएबल को। एंड हमने उसको वहाँ पे एक आईडी दी थी, आपको याद होगा, एक कैनवस नाम की आईडी दी है। So get element by ID and then यहाँ पे हम लिख देते हैं कैनवस, तो वो कैनवस स्टोर हो गया है इस वेरिएबल के अंदर। एंड then जैसा कि यहाँ पे दिया है क्यू आर कोड क्रिएट करने के लिए जो हमको फंक्शन अवेलेबल है, जो मेथड अवेलेबल है, उसका यूज़ करेंगे हम, जो कि है Q R code dot to canvas. So यहाँ पे नीचे आ जाते हैं क्यू आर कोड, कितनी ख़राब मेमोरी है मेरी, बार बार जाके देखना पड़ रहा है। Okay, Q R code to canvas, आप चाहिए तो कॉपी पेस्ट भी कर सकते हो उस गिटहब पेज से, लेकिन मैं यहाँ पे ट्यूटोरियल बना रहा हूँ तो ज़्यादा कॉपी पेस्ट लोगों को अच्छा नहीं लगेगा, इसीलिए मैं यहाँ पे आपके लिए टाइप कर देता हूँ। सो ये फंक्शन है जिसके थ्रू हम क्रिएट करेंगे what Q R code. Okay, so यहाँ पे हमको पहला पैरामीटर देख लेते हैं, वो पास करना है हमारा एलिमेंट इटसेल्फ, यानी हमारा कैनवस का एलिमेंट पास करना है। एंड then दूसरा हमको उस मतलब किस टेक्स्ट के लिए हमको क्यू आर कोड बनाना है, लाइक कोई यू आर एल, कोई लिंक या कोई कोई भी मैसेज, कुछ भी वो हमको यहाँ पे पास करना है। एंड then एक कॉल बैक फंक्शन दिया है, अगर कोई एरर आ जाता है या कुछ तो वो हम इसके थ्रू हैंडल कर सकते हैं। सो, सबसे पहले हम अपना कैनवस पास कर देंगे इस फंक्शन में, कैनवस को पास कर दिया। एंड देन सेकंड हम दे देते हैं, मैं अपना नाम लिख देता हूँ Fahad Mapari. एंड then यहाँ पे जो कॉल बैक फंक्शन है उसको भी डाल देते हैं। फ़िलहाल के लिए इसके अंदर बस मैं एक कॉन्सोल डॉट लॉग एरर डाल देता हूँ एंड सेव कर देते हैं एंड जाके देखते हैं कि चल रहा है या नहीं। तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे एक क्यूआर कोड बन के आ गया है। अगर आप इसको स्कैन करोगे तो आपके क्यूआर कोड स्कैनर पे आपको दिखा देगा कि Fahad Mapari नाम से ये कोड था एक। सो ये तो बहुत एक सिंपल फंक्शनैलिटी हो गई है, बट हमको और भी चीज़ें ऐड करनी है। लाइक एक हमको यूज़र को ऑप्शन देना पड़ेगा कि अपना मैसेज एंटर करने के लिए या जो भी उसको एंटर करना है, जिस चीज़ का क्यूआर कोड बनाना है। सो अभी उस पर फोकस करते हैं। सो वापस से हम यहाँ आ जाते हैं अपनी फ़ाइल के अंदर एंड then हम यहाँ पे एक इनपुट टेक्स्ट ले लेते हैं। Input text name and all इतना ज़रूरी नहीं है फ़िलहाल, बट they देते हैं कुछ भी। यहाँ पे रिमूव भी कर देते हैं, we don't need name for now. So और इसको यहाँ पे आ, एक आईडी दे देते हैं, आईडी मैसेज की दे देते हैं इसको एंड then एक बटन क्रिएट कर लेते हैं यहाँ पे, बटन एंड बटन पे लिख देते हैं जनरेट, कि ऐसा होगा जब ये बटन पे क्लिक हो तभी क्यूआर कोड जनरेट हो। सो यहाँ पे एक बटन का यूज़ कर लेते हैं एंड सेव करके जाके देखते हैं वहाँ पे। सो यहाँ पे हमारे पास ये बटन एंड ऑल आ गए हैं, बट वो कुछ इतने अच्छे नहीं लग रहे हैं, कुछ स्टाइल देना पड़ेगा उसको, तो थोड़ी स्टाइलिंग कर लेते हैं CSS में आके। तो सबसे पहले हम थोड़ी अपनी नॉर्मलाइजेशन कर देते हैं यहाँ पे CSS की, पैडिंग रिमूव कर लेते हैं एंड मार्जिन भी रिमूव कर देते हैं एंड बॉक्स साइजिंग को बॉर्डर बॉक्स सेट कर देते हैं। सो ये हो गया। एंड then क्या करते हैं, यहाँ पे आके थोड़ी क्लासेस इनको दे देते हैं। सो मैंने यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं किया है, यहाँ पे मैंने एलिमेंट्स को कुछ क्लासेस एंड आईडीज़ दे दिए। यहाँ पे मैंने इसको एक हेडिंग नाम से क्लास दे दिए एंड then यहाँ पे इसको एक मैसेज नाम से क्लास दे दिए एंड then ये बटन को एक जनरेट बटन नाम से क्लास एंड आईडी दे दिए एंड बस शायद इतनी ही मैंने यहाँ पे क्लासेस एंड आईडी फ़िलहाल के लिए दिए। सो यहाँ पे जाके स्टाइल कर लेते हैं अपने स्टाइल डॉट CSS में। सो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, जो मैंने हेडिंग क्लास दिया है मैं उसको सेलेक्ट यहाँ पे कर लेता हूँ एंड then उसको एक हाइट दे देते हैं, height of ten V H. And then हमारा जो क्यू आर कोड कंटेनर है जिसके अंदर हमारा canvas and input and buttons and all है, उसको सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पे Q R code container and then उसको भी एक हाइट दे देते हैं, height of let's what is this, ये क्या, ये क्या लिखा जा रहा है, हाइट ऑफ 90 वी एच। वहाँ पे मैंने 10 वी एच दिया है तो वो 10% लेगा स्क्रीन का एंड ये 90% लेगा, तो दोनों मिला के 100% स्क्रीन को कवर कर लेंगे। तो यहाँ पे ये क्यू आर कोड 10% ले रहा है एंड ये 90% ले रहा है। अभी मेरे को इसको बीच में लेकर आना है स्क्रीन के, ये जो हमारा क्यू आर कोड का कंटेनर है वो यहाँ इतने ऊपर अच्छा नहीं लग रहा है, मेरे को उसको थोड़ा नीचे लेकर आना है। सो क्या करते हैं, हम यहाँ पे आते हैं क्यू आर कोड कंटेनर में and then let's say display flex डिस्प्ले फ्लेक्स दे दिया हमने एंड then इस पर फ्लेक्स डायरेक्शन चेंज कर देंगे। फ्लेक्स डायरेक्शन होगा कॉलम सो वापस एक के नीचे एक आ गए, वो ठीक है। And then justify content will be center justify content center and then align items also center so यहाँ पे ये स्क्रीन के सेंटर में आ गया है। इसको भी हम सेंटर में ले लेते हैं। सेंटर में से मेरा मतलब है यहाँ बीच में। सो, उसके लिए हमको फ्लेक्स का यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। हम बस यहाँ पे बोल सकते हैं टेक्स्ट अलाइन सेंटर सो वो सेंटर में आ जाएगा। यहाँ पे सेंटर में आ गया। एंड then थोड़ी सी पैडिंग ऐड कर देते हैं उस पर padding let's say 0.8 rems on all the sides okay ठीक है चलेगा। सो, ये थोड़ा बेटर लग रहा है। हम ज़्यादा स्टाइलिंग नहीं करेंगे हम ज़्यादा फोकस करेंगे हमारी फंक्शनैलिटी में। सो, अभी फ़िलहाल ये थोड़ा बेटर लग रहा है। एक बैकग्राउंड कलर भी ऐड कर लेते हैं हम फ्लैट you I colours की वेबसाइट पे चले जाते हैं वहाँ से कोई भी रैंडम कलर हम ले लेंगे। Let's say we will take this blue nights colour and then उस कलर को हम अपने बॉडी टैग पर डाल देते हैं तो बैकग्राउंड पे आ जाएगा। बैकग्राउंड बैकग्राउंड की स्पेलिंग गलत लिखा हूँ make sure to type that right and then यहाँ पे इसको दे देते हैं। एंड यहाँ पे कलर आ गया है। सो, हमें अभी हमको अपने हेडिंग का फॉन्ट कलर भी चेंज करना पड़ेगा ताकि लोगों को दिखाई दे हमने क्या लिखा है। सो, यहाँ पे इसका कलर हो गया है वाइट ओके सो अभी हमारे कैनवस पे भी थोड़ी सी स्टाइलिंग दे देते हैं। हमारा कैनवस बहुत ही छोटा लग रहा है फ़िलहाल तो उसकी साइज़ बढ़ा देंगे। सो, यहाँ पे उसको मैं विथ दे देता हूँ of 25 rem and height दे देता हूँ 25 रैम सो यहाँ पे देख सकते हो कुछ चेंज नहीं हुआ है इसकी साइज़ कुछ भी चेंज नहीं हुई है सो क्यों चेंज नहीं हुई है? फ़िलहाल के लिए हम उसको दे देते हैं इंपॉर्टेंट का टैग वैसे इंपॉर्टेंट ये ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए बट फ़िलहाल के केस में ठीक है यूज़ कर लेते हैं इंपॉर्टेंट को। सो यहाँ पे देख सकते हो उसकी साइज़ चेंज हो गई है। एंड ये नीचे के इनपुट बॉक्स एंड ये बटन पे भी थोड़ी सी स्टाइलिंग दे देते हैं वो भी थोड़े अच्छे नहीं लग रहे। सो, उस बटन को I guess मैंने मैसेज की एक आईडी दिया था, था दिया था तो उसी के थ्रू सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैसेज की क्लास भी दिया है ओके सो क्लास के थ्रू ही सेलेक्ट कर लेते हैं CSS में। तो उसको भी मैं विथ दे देता हूँ एक of let's say twenty five rems only so यहाँ पे इसको भी मैंने ट्वेंटी फाइव रैम्स दे दिया है। ओके ठीक है फिर इसको थोड़ी सी पैडिंग भी दे देते हैं। यहाँ पे पैडिंग ज़ीरो पॉइंट फाइव रैम्स की पैडिंग दे देते हैं। एंड फॉन्ट साइज़ भी चेंज कर लेते हैं let's say one point two rems and font weight भी चाहिए तो थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं ऑफ सेवन हंड्रेड then यहाँ आके टाइप करें। ओके ठीक है, ये बेटर लग रहा है। अभी बटन को भी सेलेक्ट कर लेते हैं। बटन को I guess मैंने आईडी दिया था Generate button I guess. So button पे सबसे पहले बॉर्डर निकाल देते हैं तो थोड़ा बेटर लगेगा। बटन के बॉर्डर को नन कर देते हैं, देन उसके बैकग्राउंड कलर को चेंज कर देते हैं टू समथिंग बेटर। यहाँ पे जाके देख लेते हैं अगर हमको कोई बेटर कलर मिल रहा है तो ये यही बटन ये कलर को ले लेते हैं और इस बटन पर डाल देते हैं। फ़िलहाल के लिए ये वैसे भी ट्यूटोरियल स्टाइलिंग पे फोकस्ड नहीं है इतना। सो ये एक यहाँ पे मैंने ये पर्पल सा कलर ले लिया, वॉलेट सा कलर। सो इसमें थोड़ा सा पैडिंग भी ऐड कर लेंगे हम। यहाँ पे पैडिंग में दे देता हूँ of one rem on up and down and left and right पे दे देते हैं 1.6 रेम्स की पैडिंग। सो वो बटन थोड़ा बेटर लगेगा। अभी इसको थोड़ा फॉन्ट साइज़ भी चेंज कर देते हैं बटन का। Up and down I guess थोड़ी सी पैडिंग ज़्यादा हो गई है तो थोड़ा सा कम कर देते हैं यहाँ से 0.8 रेम्स लेट से। हाँ थोड़ा ठीक लग रहा है। एंड देन यहाँ पे मैं इसकी फ़ॉन्ट साइज़ भी चेंज कर देता हूँ। फ़ॉन्ट साइज़ इसको देंगे 1.5 रेम्स का इसको फ़ॉन्ट साइज़ दे देते हैं यहाँ पे। एंड फ़ॉन्ट वेट को भी थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। फ़ॉन्ट वेट इसको दे देते हैं 700 अगेन। सो ये थोड़ा बेटर लग रहा है। और कर्सर पॉइंटर दे देते हैं यहाँ पे, तो जब भी हम इसके ऊपर जाए तो ऐसा पॉइंटर का आइकन है। एंड इसके अंदर कलर भी वाइट कर लेते हैं फॉन्ट का, तो बेटर लगेगा। सो ये अभी बेटर दिख रहा है। सो अभी एक काम करते हैं, हमने अभी फ़िलहाल क्या हो रहा है, हमारी Javascript की अगर हम फाइल में जाएंगे तो यहाँ पे बस ये जो मैंने टेक्स्ट डाल के रखा है वही टेक्स्ट का यहाँ पे QR कोड बन रहा है। बट हमको ऐसे नहीं चाहिए, हमको क्या करवाना है कि यूज़र यहाँ पे जो एंटर करेगा वो एंटर करने के बाद फिर जनरेट पे क्लिक करेगा तो उसी का QR कोड जनरेट होना चाहिए। सो वो करने के लिए सबसे पहले तो हमको हमारे इनपुट में से वैल्यू लेना पड़ेगा, जो हमने यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स क्रिएट किया है उसके अंदर से हमको वैल्यू निकालना पड़ेगा। सो सबसे पहले हम उसको Javascript में सेलेक्ट कर लेते हैं। सो मैंने उसको क्या दिया था, आईडी आईडी क्या दिया था वो तो याद नहीं है। सबसे पहले यहाँ पे उसको एक वेरिएबल का नाम दे देते हैं, यहाँ पे मैसेज लिख देता हूँ एंड उसको मैं आईडी के थ्रू सेलेक्ट कर लेता हूँ। आईडी क्या दिए थे वो जाके एक बार देख लेते हैं। ओके, मैसेज नाम से ही आईडी दिए थे। सो यहाँ पे मैं मैसेज लिख देता हूँ, तो वो मैंने इनपुट सेलेक्ट कर लिया है। देन बटन को भी सेलेक्ट कर लेते हैं। सो मैं यहाँ पे इसको नाम दे देता हूँ जेन बी टी एन, वेरिएबल को नाम दे देते हैं। Document dot get element by I D. Then यहाँ पे मैंने बटन को आईडी दिया था ऑफ जनरेट बटन, सो वो लिख देते हैं। सो हमने यहाँ पे सब कुछ सेलेक्ट कर लिया है, कैनवस भी सेलेक्ट कर लिया है, मैसेज भी सेलेक्ट कर लिया है, यानी कि जो हमारा इनपुट बॉक्स था, एंड बटन को भी सेलेक्ट कर लिया है। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, जब यूज़र बटन पे क्लिक करेगा तब जनरेट करना है। तो सबसे पहले हमको वो इवेंट सेट करना पड़ेगा कि जब यूज़र बटन पे क्लिक करे। सो उसके लिए हम क्या करेंगे, आपको पता ही होगा अगर आपको Javascript आता है तो हमको एक इवेंट लिसनर ऐड करना होगा उसमें। तो मैं बटन का वेरिएबल का नाम लिखूंगा, देन ऐड इवेंट लिसनर का फंक्शन ऐड करेंगे हम यहाँ पे, और इवेंट कौन सा होगा, क्लिक इवेंट होगा। क्लिक करने पे हमको एक फंक्शन रन करना है। सो वो यहाँ पे मैं एरो फंक्शन डाल देता हूँ, एक एरो फंक्शंस का यूज़ कर रहा हूँ, आप नॉर्मल फंक्शंस भी यूज़ कर सकते हो। सो, क्या करना है, जब बटन क्लिक होगा तब हमको जो इनपुट में वैल्यू है वो लेना है। सो, इनपुट का वेरिएबल का नाम है मैसेज, तो सबसे पहले हम लिखेंगे मैसेज डॉट वैल्यू। सो ये मैसेज डॉट वैल्यू से हमको क्या होगा, जो भी यूज़र ने टाइप किया है वो हमको मिल जाएगा। सो, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, console dot log message dot value. So आ जाते हैं यहाँ पे, मैं अपने कंसोल को ओपन कर लेता हूँ क्योंकि मैंने कंसोल डॉट लॉग किया है। सो, अभी मैं यहाँ पे कुछ भी एंटर करता हूँ और हमने क्लिक इवेंट लिसनर डाला हुआ है सो बटन पे। सो, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे वो जो भी वैल्यू मैंने डाला है वो यहाँ पे आ रही है। सो, यही हमको एग्जैक्टली क्या करना है, इस वैल्यू को हमको बस यहाँ पे पास करना है। यहाँ पे हम पहले से एक हार्ड कोडेड वैल्यू डाल रहे थे, अब उसकी जगह हमको यूज़र से वैल्यू लेना है। सो, इसको यहाँ से हटा देते हैं और एक काम करते हैं, ये ले इसको यहाँ से कट कर लेते हैं। सो यहाँ से इसको कट कर लिया एंड हमको एम्प्टी पे भी कोई क्यूआर कोड नहीं क्रिएट करना है। लाइक अगर यूज़र ने कोई वैल्यू ही नहीं डाला और यूज़र बस जनरेट पे क्लिक कर रहा है तो हमको कोई क्यूआर कोड जनरेट नहीं करना है। तो हम यहाँ पे एक इफ़ कंडीशन का यूज़ कर लेते हैं कि if message dot value is equal to empty, मतलब अगर कुछ भी नहीं हो, अगर एक एम्प्टी स्ट्रिंग है तो हमको कुछ नहीं, लेट से हम क्या करेंगे यहाँ पे, if it's not equal to empty then हमको यहाँ पे ये फंक्शन रन करना है जो कि हमारा क्यूआर कोड क्रिएट करने का फंक्शन है। सो, यहाँ से हम अब जो हार्ड कोडेड वैल्यू थी उसको निकाल लेते हैं। सो हार्ड कोडेड वैल्यू को निकाल के हम यहाँ पे डाल देंगे मैसेज डॉट वैल्यू इस तरीके से, देन सेव. अब जाके ट्राई करते हैं हम। सो, यहाँ पे रिफ्रेश होगा अभी ये। सो, अभी पहले से कोई भी क्यूआर कोड बन के नहीं आ रहा है क्योंकि अभी हमने उस फंक्शन को निकाल के डाल दिया है इवेंट लिसनर के अंदर, इसलिए यहाँ पे कोई भी क्यूआर कोड बन के नहीं आ रहा है पहले से। सो, अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कोई भी वर्ड, हेलो वर्ल्ड लिख देता हूँ एंड then उसके बाद मैं जनरेट पे क्लिक करता हूँ। तो देखिए अभी हमारा क्यूआर कोड जनरेट हो रहा है, बट आपको दिख रहा होगा इसकी क्वालिटी कुछ अच्छी नहीं है क्योंकि लिए हमने उसको CSS के थ्रू पहले, क्योंकि वो बहुत छोटा बन के आ रहा था, जो बाय डिफ़ॉल्ट ये क्यूआर कोड की लाइब्रेरी है उसको बहुत बाय डिफ़ॉल्ट I guess कुछ वन सिक्सटीन कुछ हंड्रेड पिक्सल्स के आसपास में ही क्रिएट कर रहा था। एंड देन हम उसको CSS के थ्रू यहाँ पे इंपॉर्टेंट टैग्स देके, यहाँ पे विद एंड हाइट देके हम इसको स्ट्रेच कर रहे हैं, इसलिए इसकी क्वालिटी थोड़ी लोअर दे रही है। तो ये जो क्यूआर कोड की लाइब्रेरी है इसमें आप और भी एक फंक्शन पास कर सकते हो जिसके थ्रू इसकी आप क्वालिटी इंक्रीज़ कर सकते हो। अगर आप यहाँ पे आओ इसके क्या डॉक्यूमेंट्स में, तो यहाँ पे आप देखोगे कि आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिए रहेंगे जो कि आप पास कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो ऑप्शंस। सो अलग-अलग यहाँ पे आपको ऑप्शंस दिए हैं पास करने के लिए। सो जिसमें मैं इंटरेस्टेड हूँ वो है विथ। सो मैं यहाँ पे आके इसको एक विथ का ऑप्शन भी पास कर दे कर सकता हूँ। यहाँ पे कॉमा देके एक एक्स्ट्रा यहाँ पे मैं एक विथ का ऑप्शन पास करूँगा कि मुझे कितनी विथ चाहिए। सो, अगर मैं बोलता हूँ वन थाउज़ेंड विथ चाहिए मुझे, एंड then अब यहाँ पे आके मैं वापस कुछ भी टाइप करता हूँ एंड जनरेट पे क्लिक करता हूँ, तो अभी आप देख सकते हो कि अच्छी क्वालिटी में थोड़ा आ रहा है। सो, ये तो एक फ़ीचर हमारा क्रिएट हो गया। तो अभी एक नेक्स्ट फीचर ऐड करते हैं, क्योंकि लिए यूज़र सिर्फ जनरेट करके उस QR code को घूरेगा तो नहीं, वो चाहता होगा कि उसको डाउनलोड भी कर सके। सो डाउनलोड करने के लिए एक फ़ीचर ऐड करते हैं। सो सबसे पहले यहाँ पे एक बटन ऐड कर लेते हैं ताकि जिससे यूज़र डाउनलोड कर सके QR code को। सो वापस से हमारी HTML की फ़ाइल में चले जाते हैं एंड then यहाँ पे एक न्यू बटन क्रिएट कर लेंगे हम। बटन को व्हाट अंदर लिख देंगे यहाँ पे, लेट से प्रिंट लिख देंगे और यहाँ पे उसको एक क्लास दे देते हैं हम, class of what print button. मेरे हिसाब से दोनों बटन को सेम स्टाइलिंग दे देनी चाहिए, तो मैं दोनों में से दोनों को एक बटन बटन नाम की क्लास दे देता हूँ एंड यहाँ पे जाके जनरेट को हटा देता हूँ, तो दोनों पे सेम स्टाइलिंग आ जाएगी। तो अभी अगर हम जाके देखें, मैंने HTML file को सेव नहीं किया है। सो दोनों को मैंने क्लास बटन की दे दिया, तो यहाँ पे दोनों को सो दोनों को बटन की क्लास मिल गई एंड दोनों पे सेम स्टाइलिंग आ गई है। सो एक काम करते हैं, बटन की थोड़ी साइज़ को भी इंक्रीज़ कर देते हैं, जाके यहाँ पे विथ दे देते हैं, जो हम सबको दे रहे थे वही दे देते हैं ट्वेंटी फाइव रैम्स। सो यहाँ पे ये इस तरीके से आ जाएगा विद एंड हाइट। आप चाहिए तो थोड़ा मार्जिन भी ऐड कर सकते हो या कोई एक बॉर्डर दे सकते हो कोई एक बटन पे, तो दोनों पे थोड़ा डिफ्रेंशिएट हो चाहिए तो अभी कर लेते हैं। तो मैं इन बटन्स को थोड़ा सा मार्जिन दे देता हूँ टॉप पे, मार्जिन टॉप। आप चाहिए तो बॉर्डर भी दे सकते हो या कुछ अलग तरीके से करना है तो वो भी कर सकते हो, तो ज़्यादा नहीं देंगे, ज़ीरो पॉइंट फाइव एम्स की टॉप पे मार्जिन दे देता हूँ। सो देखिए यहाँ पे इस तरीके से गैप आ गया है। अगर आपको गैप नहीं अच्छा लग रहा है, बॉर्डर देना है तो बॉर्डर भी दे सकते हो, या दोनों को स्टिक रखना है तो स्टिक भी रख सकते हो। अभी आप जैसा कि देख सकते हो, जब हमारा QR code नहीं क्रिएटेड रहता है तब हमारे पास यहाँ पे बहुत ही एक एम्प्टी स्पेस रह जाती है जो कि अच्छी नहीं लग रही है। सो एक काम करते हैं, हमारे कैनवस को भी पहले से एक बैकग्राउंड दे देते हैं। सो बैकग्राउंड का कलर हम यहाँ से ये वाला कलर ले लेते हैं, इस कलर को हम यहाँ बैकग्राउंड में दे देते हैं एंड then यहाँ पे एक कलर आ गया। अभी हम काम करते हैं हमारे डाउनलोड के बटन पे। सो हम यहाँ पे कुछ भी एंटर कर सकते हैं, लाइक अगर मैं यहाँ पे इसका यूआरएल कॉपी कर लिया, कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करा, पेस्ट करने के बाद यहाँ पे ये जनरेट हो रहा है QR code. अभी इसको डाउनलोड का डाउनलोड कैसे करना है वो फंक्शनैलिटी पे काम करते हैं। तो चले जाते हैं हमारे वापस से इसके अंदर ऐप जे एस के अंदर, और यहाँ पे सबसे पहले हम प्रिंट बटन को सेलेक्ट कर लेते हैं। सो उसको मैंने दिया है, कोई कोई आईडी नहीं दिया है, सो उसको एक आईडी दे देते हैं यहाँ पे ऑफ प्रिंट बटन। सो यहाँ पे मैंने इसको प्रिंट बटन की आईडी दे दिया है। यहाँ पे इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे through document dot get element by ID and ओके ठीक है, सही है। एंड then इसके ऊपर भी हमको एक इवेंट लिस्टर ऐड करना पड़ेगा। So print button dot add event listener click click and then हमारा call back function call back function then इसके अंदर हमको डाउनलोड करने की फंक्शनलिटी ऐड करनी पड़ेगी। सो, उसके लिए मैं एक अलग से फ़ंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ यहाँ नीचे आता हूँ एंड उसके लिए एक अलग से फ़ंक्शन क्रिएट कर लेंगे उसको नाम दे देता हूँ ऑफ डाउनलोड और इस डाउनलोड फ़ंक्शन के अंदर हम अपना कोड लिखेंगे जिसके थ्रू जो हमारा QR code क्रिएट हो रहा है इस कैनवस के अंदर जो हमारी इमेज क्रिएट हो रही है ये QR code की इमेज क्रिएट हो रही है वो डाउनलोड हो जाए यूज़र के कंप्यूटर पे। सो, सबसे पहले क्या करेंगे हम एक लिंक एलिमेंट क्रिएट करेंगे। यहाँ पे एक लिंक एलिमेंट क्रिएट कर लेते हैं document dot create element function के थ्रू। सो लिंक टैग होता है ए सो हम एक लिंक टैग क्रिएट करेंगे थ्रू JavaScript. सो यहाँ पे हमने एक लिंक टैग क्रिएट कर लिया। अब देन उस लिंक टैग के ऊपर हम एक एट्रीब्यूट सेट करेंगे ऑफ डाउनलोड जिसमें हम अपने फ़ाइल का नाम बताएंगे कि जो इमेज जब इमेज डाउनलोड होगी तब उस इमेज का नाम क्या होना चाहिए। तो मैं यहाँ पे उसको QR code का नाम दे देता हूँ। बट हर बार QR code मतलब यूज़र हो सकता है मल्टीपल QR codes download करे तो हर बार उसको सेम इमेज का नेम नहीं जाना चाहिए। सो, उसको नाम दे देते हैं हम QR code एंड यहाँ पे मैं एक अंडरस्कोर डाल के लिख देता हूँ plus date dot now function का यूज़ कर लेते हैं। तो इस फंक्शन से क्या होगा, जो भी करंट डेट होगी वो इसके साथ में अपेंड हो जाएगी हर बार। तो यूज़र जितने बार डाउनलोड करेगा उसको हर बार एक अलग नेम की फ़ाइल मिलेगी। सो, जो नेक्स्ट चीज़ है हमको हमारे लिंक पे यूआरएल सेट करना होगा कि हमको हमारी इमेज डाउनलोड करवानी है। सो, उसका यूआरएल सेट करना होगा। तो सो हमको क्या डाउनलोड करवाना है, हमको हमारी इमेज डाउनलोड करवानी है जो कि ये कैनवस पे ड्रॉ हो रही है। सो, हमको सबसे पहले कैनवस को कन्वर्ट करना होगा टू डाटा यूआरएल जिसके पास हम जिसके लिए हमारे पास फंक्शन है एंड हमको उसको एज ए इमेज डाउनलोड करना है। तो उसके अंदर हम एक फंक्शन पास करेंगे इमेज स्लैश जे पी ई जी इस तरीके से। देन इसके बाद हमको एक ही चीज़ क्लिक करनी होगी, हमको हमारे लिंक पे क्लिक करवाना होगा। सो वो हम हमारे JavaScript के थ्रू ही करवा देंगे, लिंक डॉट क्लिक। तो इसके थ्रू लिंक पे क्लिक हो जाएगा एंड डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा, यूज़र को पॉपअप आ जाएगा डाउनलोड का। देन हमको इस लिंक की ज़रूरत नहीं है, इस लिंक टैग की डाउनलोड होने के बाद, तो इसको रिमूव कर देंगे हम, तो ये लिंक टैग डिलीट हो जाएगा। तो अभी जाके चेक करते हैं कि हमारा प्रोग्राम चल रहा है या हमको कोई एरर आ रहा है। सो यहाँ पे मैं ये लिंक कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ से ये वेबसाइट की, इसको पेस्ट कर देंगे। इसको पेस्ट करके जनरेट करते हैं। आप चाहिए तो अपने मोबाइल से वीडियो पे ही प्ले करते टाइम स्कैन करके चेक कर सकते हो बराबर ये यूआरएल आ रही है या नहीं। सो ये जनरेट हो गया। अब चेक करते हैं डाउनलोड हो रहा है या नहीं, हमारा डाउनलोड का फीचर चल रहा है या नहीं, मैंने फंक्शन को कॉल किया है या नहीं ऊपर। ओके, यहाँ पे मैंने फंक्शन को कॉल किया है। सो अगर आपने नहीं किया है तो यहाँ पे अपने इवेंट लिसनर में आने के बाद यहाँ पे डाउनलोड लिख के फंक्शन को कॉल कर देना, वरना आप परेशान हो जाओगे कि आपका फंक्शन चल क्यों नहीं रहा है। हमने यहाँ पे नीचे फंक्शन डिफाइन किया है और यहाँ पे उसको कॉल किया। आप चाहिए तो ये सारा कोड कॉपी करके इसके अंदर भी लिख सकते हो एक न्यू फंक्शन क्रिएट करने की जगह, बट मैंने क्रिएट कर दिया। सो यहाँ पे इसको कॉल किया हमने, यहाँ पे लिंक पेस्ट करके वापस से जनरेट कर लेते हैं, देन प्रिंट पे क्लिक करता हूँ and there we go, it's working. So यहाँ पे देखिए इस फाइल का नेम आ रहा है एंड देन आगे वो डेट नाउ फंक्शन से जो भी डेट आई थी वो मिली सेकेंड्स में यहाँ पे अपेंड हो गई है एंड डॉट जे पी जी। तो इस तरीके से मैं डाउनलोड कर सकता हूँ एंड देन इसको ओपन करके भी देख लेते हैं यहाँ पे। सो ये प्रोजेक्ट यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दो और सब्सक्राइब भी कर दो, क्योंकि लिए मैं ऐसे ही प्रोग्रामिंग रिलेटेड वीडियोस डालता ही रहता हूँ। अगर आपके पास भी कोई सजेशन है कि मैं, अगर आप चाहते हो कि मैं कोई पर्टिकुलर लैंग्वेज या कोई पर्टिकुलर प्रोजेक्ट करूँ तो आप नीचे मुझे कमेंट्स में बता सकते हो। और अगर आपको कोई क्वेश्चंस है तो आप मुझे instagram पे भी डीएम कर सकते हो। अगर इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, अगर आप कहीं स्टक हो गए हो तो आप मुझे instagram पे डीएम कर दो, कर सकते हो, मैं वहाँ पे आपकी हेल्प कर दूंगा। एंड नोटिफिकेशंस को भी ऑन कर दो, तो मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँगा तो आप उसको मिस नहीं करोगे। सो या I will see you guys in next video. Bye.